युवक की तिक्षन हतियार से हत्या कर उसका शव जलाने का प्रयास किया गया इस संसनी खेस वारदात को पार्शिवनी से लगवक पाच किलोमेटर दूर इटगाव परिसर में सोमवार की रात में अंजाम दिया गया मंगलवार की सुबह खेती हर महिला मजदूरों को उक्तशाव इटगाव दिगलवाडी लगू सिज्चाई नहर के समीप गवरव सादत करके खेत में दिखाई दिया सूचना मिलते ही पार्शिवनी पुलिस मोके पर पोची प्राथमिक जाच में कयास लगाया जा रहा है कि उवक को चौपई या वान से घटनस्तल पर लाया गया होगा वह चाकुनुमा हतियार से उसके सीने पेट पीट पैर पर वार किये गए इसके बाद सबुत मिटाने की इरादे से युवक को मृत समझ कर सादत करके खेत में स्टिक जोपड़ी में फेक कर आग लगा दी गई लेकिन उसमें जान बाकी थी युवक अदमरी हालत में जलती जोपड़ी से बाहर निकला वह जुलस चुका था जोपड़ी से कुछ दूर जाकर उसने दम तोड़ दिया मृतक के दाय हाथ पर महाकाल नाम और बजरंग बली का टैटू गुदा हुआ है हाथ में कड़ा और गले में ताबिज है पार्शिवनी पुलिस और ग्रामिन पुलिस की लसी बी जाच में जूटी हुई है जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं तकलीफ बवासिर की है बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधरिक लेजर से उपचार अभ्यूदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महापुष्प सोसाइटी शताब दीनगर चौक से मनीशनगर रोड नागपूर